नमस्ते ज्यान गंगा भारत इस यूटूब चाइनल पर आप सभी का हर्दिक स्वागत है आज हम अनोपचारिक पत्र लेखन में अपने मित्र को गाव आने का निमंतरन देते हुए पत्र लिखी है इस प्रकार का प्रश्न आपको हमेशा परिक्षा में पूछा जाता है तो आपको अपने मित्र को गाव आने का निमंतरन देते हुए पत्र किस प्रकार लिखना है इसके बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे सबसे पहले हमें क्या करना जिस दिन हम अपने मित्र या सहीनी को पत्र लिखेंगे उस दिन की हमें दिनांक लिखनी है इधर मैंने एक्जाम्पन दिया है दिनांक दो मई दो हजार बाइस उसके बाद जो आपका मित्र है जिसे आप पत्र लिखने जा रहे हैं सही नहीं हो या दोस्ते हैं उसका नाम हमें निकना ही प्रिय मित्र राकेश उसके बाद क्वामा करना है उसके बाद सप्रेम नमस्कार पुर्ण विराम पत्र लिखने का विशेश कारण यह है कि हमारे गाव का मेला पाच मई को लगने वाला है मेले में कई लोग शामिल होते हैं मनोरंजन के सादन भी आने लगे हैं मेले का मुख्य दिन पाच मई है तुम जरूर आना हम दोनों मिलकर मेले में घूमेंगे फिल्म देखेंगे जले भी खाएंगे कुस्ती का आखाडा देखेंगे अरे तुम्हें बताना भूल गया कुस्ती में सुशिन कुमार सम्मिलित होने वाले हैं तुम जरूर मेरे गाव आना मेरा देख रहा हूं माता पिता को सादल प्र लिखना ही नाम, राजश सेलार, पता, 450, नई, पेट, बोर, पुने, उसके बाद लास्ट में आपको लिखना है जो आपका इमेल आइडी होगा हो आपको लास्ट में लिखना जरूरी है इस प्रकार आज हमने अनुपचारिक पत्र लेखन में अपनी मित्रों को गाव आने का निमंतरन देते हुए पत्र किस प्रकार लिखना चाहिए इसकी जानकारी प्राप्त की आपको यह वीडियो कैसे लगा कमिन बॉक्स में जरूर बताना वीडियो को जादा से जादा शेर करना लाइक करना अगर आप हमारे ग्यान गंगा भारतिस यूटूब चानल पर नए हो तो चानल को जरूर सब्सक्राइब कीजे और बेल आइकोन को प्रेस कीजे ताकि आप कर ओऴके से अपकराद पाम जरूरा पर नए करना वहारतिशा हो तो चानल को जरूर हो जो आप बोगादावेanti 202 को जरूरूर QA कमिन जरूर करना वारतिस यूर यह ससतria हैnels कानल आपम आपम आपमником जरूर पकर सिन एकरहद यह से हमां जरूर